हेलो डियर फ्रेंड्स, मैं krishan saini आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel inspire physics classes में। दोस्तों, हमारी कुछ दिनों से वीडियो नहीं आ रही थी, वो सभी के लिए मैं आप सभी से माफ़ी चाहता हूं। दोस्तों, वे वीडियो क्यों नहीं आ रही थी उसके लिए दोस्तों स्पेशली वो रीज़न पर मैंने आपको एक वीडियो बनाई है, वो इससे पहले मैंने आपको प्रोवाइड करवा दी है। तो दोस्तों, अब फिर से हम हमारा जो फिजिक्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उनको कंटिन्यू उनकी शुरुआत करते हैं। दोस्तों, आपकी एग्जाम से पहले मैं आपको कुछ फिजिक्स के क्वेश्चन करवा रहा हूँ। दोस्तों, ये क्वेश्चन है, आपको हर एक क्वेश्चन को करना है, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर हेल्प करेंगी। तो शुरुआत करते हैं इन क्वेश्चनों की। दोस्तों, हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो आपके सामने है। इसके अंदर आपको क्या दिया हो कि एक सरल लोलक, एक गोलक का धात्विक खोखला गोला है, इसका आवर्तकाल टी है। जब गोलक में रेत बढ़ती जाती है तो इसका आवर्तकाल टी वन हो जाता है। जब मरकरी से भरा होता है तो इसका आवर्तकाल टी टू हो जाता है, और जब यह मरकरी से आधा भरा होता है तो इसका आवर्तकाल टी थ्री हो जाता है। तो निम्न में से सही विकल्प है। यानी दोस्तों आपको क्या दिया हुआ है कि आपको एक यानी सरल लोलक दिया हुआ है खोखले गोलक का, उसका जो आवर्तकाल हमें टी दिया हुआ है। इसके अंदर यदि दोस्तों अपन रेत भरते हैं तो इसका आवर्तकाल ये हो जाता है, यदि इसका अंदर अपन मरकरी भरते हैं तो इसका आवर्तकाल ये हो जाएगा, और यदि इसके अंदर अपन आधी मरकरी भरते हैं तो हमें आवर्तकाल टी थ्री दिया हुआ है। तो हमें बताना कि इन तीनों में संबंध क्या होगा, यानी इसके जो चारों आवर्तकाल है इन दोनों में संबंध क्या होगा, कौन सा अधिक कौन सा कम या कौन से इक्वल होंगे, ये आपको बताना है। तो दोस्तों याद रखना, हम सभी जानते हैं जो आवर्तकाल का जो फॉर्मूला सरल लोलक का जो आवर्तकाल होता है वो टू पाई रूट एल अपॉन में जी होता है। यानी दोस्तों अपन जानते हैं कि जो आवर्तकाल होता है वो द्रव्यमान पर बिल्कुल भी निर्भर नहीं करता है। तो दोस्तों इसके अंदर यानी कोई सा भी लिक्विड भरा हुआ हो उस पर यह निर्भर नहीं करेगा, यह केवल गुरुत्वीय त्वरण एवं जो हमारी लंबाई होती है इस लंबाई पर निर्भर करता है। दोस्तों अपन देखते हैं कि इसका जो द्रव्यमान के अंदर वो हमारा यहाँ पर होता है, तो इसके लिए लंबाई यदि एल है तो इसके लिए भी दोस्तों लंबाई एल होगी, क्योंकि इसका द्रव्यमान के अंदर भी यहाँ होगा, इसका द्रव्यमान के अंदर है तो दोस्तों इसकी लंबाई एल हो जाएगी। लेकिन दोस्तों अपन चौथे के अंदर देखते हैं कि इसके जो द्रव्यमान के अंदर है वो यानी दोस्तों द्रव यहाँ तक भरा हुआ है, तो इसका द्रव्यमान है वो कुछ यानी नीचे तक खिसक जाएगा, नीचे की ओर खिसक जाएगा, क्योंकि इसके अंदर नीचे ही लिक्विड भरा हुआ है, मरकरी भरी हुई है। तो इसके कारण दोस्तों इसकी जो लंबाई है एल का मान इसके लिए अधिक हो जाएगा। तो इस प्रकार से अपन देखते हैं कि दोस्तों आवर्तकाल होता है वो जी एवं एल पर निर्भर करता है। इन सभी के लिए दोस्तों जी एवं एल तीनों के लिए इक्वल है तो इसका आवर्तकाल समान हो जाएगा। बल्कि दोस्तों इस चौथे के लिए अपन देखते हैं कि एल का मान इन तीनों से अधिक है तो इसके लिए इसका आवर्तकाल अधिक हो जाएगा। तो इस प्रकार से इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी वाला। यानी दोस्तों आवर्तकाल टी, टी वन एवं टी थ्री ये ऑप्शन में इक्वल होंगे, और दोस्तों टी थ्री का मान होगा वो सबसे अधिक होगा, तो इसका राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। दोस्तों इसका जो एक्सप्लेनेशन है वो आपको यहाँ पर दिया हुआ है कि एक सरल लोलक का आवर्तकाल इसके द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता परंतु लंबाई पर निर्भर करता है। और दोस्तों हमारी जो लंबाई है वो चौथे यानी टी, टी थ्री के लिए अधिक है, यानी चौथे गोले के लिए अधिक है, तो इसका जो आवर्तकाल है टी थ्री वो सबसे अधिक हो जाएगा, तो इसका राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। दोस्तों अब चलते हैं सेकंड क्वेश्चन पर। सेकंड क्वेश्चन में आपको क्या दिया हुआ है कि एक इंजन नियत चाल से वृत्तीय पथ पर गतिमान है। यदि इंजन सीटी बजाकर 500 हर्ट्ज आवृत्ति की ध्वनि उत्पन्न करता है तो चित्र में दिखाए अनुसार पथ के केंद्र पर खड़ा एक व्यक्ति के द्वारा प्रक्षेपित आवृत्ति होगी। दोस्तों आपको क्या दिया हुआ कि एक हमारा ये वृत्तीय पथ है, इस प्रकार से वृत्तीय ट्रैक है। इस पर दोस्तों कोई जो इंजन है वो इस प्रकार से गति कर रहा है कि जो इसकी जो ध्वनि उत्पन्न हो रही है उसकी फ्रीक्वेंसी में कितनी दी हुई है, 500 हर्ट्ज है। और दोस्तों इसके केंद्र पर जो व्यक्ति खड़ा है आपको बताना कि उसको जो सुनाई देने वाली आवृत्ति होगी, ध्वनि होगी, उसकी आवृत्ति कितनी होगी। तो दोस्तों याद रखना हमारा जो डॉपलर का इफेक्ट है वो हमें क्या कहता है कि जब दोस्तों प्रेक्षक एवं जो हमारा श्रोता होता है यानी यानी स्रोत एवं श्रोता होता है उसके अंदर यदि दोस्तों आपेक्षिक गति होती है तब हमें दोस्तों ध्वनि यानी जो सुनाई देती है उसकी यानी फ्रीक्वेंसी चेंज हो जाती है। यही हमारा डॉपलर का नियम है। उसके अंदर क्या होता है कि दोस्तों इन दोनों के मध्य आपेक्षिक गति होनी चाहिए। दोस्तों यहाँ पर अपन देखते हैं कि इन दोनों के मध्य दूरी हर जगह पर नियत रहती है, यानी दोस्तों न तो ये गति कर रहा है और न ये इसे दूर जा रहा है या बल्कि यानी नज़दीक आ रहा है। दोस्तों वर्तीय पथ पर गति कर रहा है तो यानी कि दोस्तों इसके सापेक्ष यानी इन दोनों की जो सापेक्ष वेलोसिटी अपन देखते हैं कि दोस्तों हमें शून्य प्राप्त होती है। तो यहाँ पर दोस्तों जिस ध्वनि यानी कि फ्रीक्वेंसी की यहाँ पर उत्पन्न हो रही है उसी फ्रीक्वेंसी की ध्वनि इस व्यक्ति को सुनाई देगी। तो इसका राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला। दोस्तों इसका एक्सप्लेनेशन आपको यहाँ पर दिया हुआ है कि चूंकि स्रोत एवं श्रोता के बीच कोई भी आपेक्षिक गति नहीं हो रही है, इसलिए जो आभासी मूल आवृत्ति है वह है यानी दोस्तों आभासी आवृत्ति वो मूल आवृत्ति के बराबर होगी। क्योंकि दोस्तों मैं जो आभासी आवृत्ति यानी दोस्तों हमें परिवर्तित हुई सुनाई देती है वो कब सुनाई देती है, जब स्रोत एवं श्रोता के मध्य आपेक्षिक गति हो, या तो ये इससे दूर जा रहा हो या इससे दूर जा रहा हो या पास आ रहे हों, तब दोस्तों हमें जो फ्रीक्वेंसी है वो चेंज हुई सुनाई देती है। लेकिन यहाँ पर कोई भी इन दोनों के मध्य आपेक्षिक गति नहीं है, तो इसका राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला। दोस्तों ये आपको न्यूमेरिकल टाइप जरूर लग रहे होंगे, लेकिन दोस्तों ये न्यूमेरिकल मैं आपको यानी लास्ट के टाइम इसलिए करा रहा हूँ कि दोस्तों यदि आप यानी न्यूमेरिकल से इन क्वेश्चनों को समझते हैं तो दोस्तों यदि यहाँ से इस यानी कंसेप्ट आपके लिए थ्योरेटिकल क्वेश्चन उठाते हैं तो आप उन थ्योरेटिकल क्वेश्चनों को आसानी से कर पाएंगे। इसलिए दोस्तों मैं आपको आंकी क्वेश्चन यहाँ पर करवा रहा हूँ और दोस्तों ये आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित होंगे। अब आपके लिए तीसरा क्वेश्चन, तीसरे क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि रेखीय आवेश घनत्व लैम्डा का एक रेखीय आवेश चित्र में दिखाए अनुसार एक घन को विकिरणता फिर एक गोले के व्यास के अनुदिश भेजा जाता है तो घन और गोले के निर्गत व्यास का अनुपात होगा। दोस्तों आपको क्या दिया हुआ है कि हमारी कोई एक छड़ है, उसका जो रेखीय का रेखीय आवेश घनत्व वो लैम्डा है, यानी एकांक का यानी कि लंबाई का जो आवेश है वो हमें लैम्डा दिया हुआ है। यदि दोस्तों इसको पहले एक घन के यानी विकिरणता रखा जाता है, फिर एक हमारा गोला है इसके व्यास के अनुदिश रखा जाता है। इन दोनों की दोस्तों हमारी जो एक ही भुजा ए है वो ए दी हुई है, इसकी त्रिज्या भी ए दी हुई है। तो आपको बताना कि इन दोनों से जो निर्गत हमारा चुंबकीय यानी जो विद्युत फ्लक्स हो जाएगा उसका अनुपात कितना होगा।
दोस्तों हम क्या जानते हैं कि यदि दोस्तों हमारे इसकी भुजा ए है तो इसका जो ये विकिरण हो जाएगा दोस्तों ये हमारा रूट थ्री ए हो जाएगा। और दोस्तों यदि इसकी यानी छड़ की लंबाई रूट थ्री ए है और एकांक लंबाई में दोस्तों हमारा आवेश लेमडा है तो इस यानी बंद आकृति के अंदर दोस्तों जो हमारा टोटल आवेश हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, रूट थ्री ए लेमडा हो जाएगा। यानी एकांक यानी लंबाई का यदि आवेश ये है तो यानी रूट थ्री ए लंबाई का आवेश हमारा ये हो जाएगा। दोस्तों गोले के अंदर देखते हैं कि दोस्तों इस छड़ की लंबाई हमारी कितनी हो जाएगी, टू ए हो जाएगी, क्योंकि दोस्तों यदि इसका जो त्रिज्या है वो हमें ए दी हुई है तो इसका व्यास टू ए हो जाएगा। तो इसके अंदर दोस्तों हमारा जो आवेश हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, हमारा टू ए लेमडा हो जाएगा। दोस्तों हम जानते हैं गाउस के नियम के अनुसार यदि एक बंद आकृति के अंदर यदि आवेश क्यू हो तो दोस्तों इसका जो हमारा फ्लक्स होता है फाई वो कितना होता है, हमारा क्यू अपॉन में एप्सिलॉन not होता है। तो यहाँ से दोस्तों इसका जो हमारा फ्लक्स हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, हमारा three A root three A lambda upon में एप्सिलॉन not. और दोस्तों इस यानी जो हमारा वर्त होगा इसका यानी चुंबकीय फ्लक्स के यानी विद्युत फ्लक्स कितना हो जाएगा, टू ए लेमडा अपॉन में एप्सिलॉन not. यानी कि दोस्तों इन दोनों से यानी इस प्रकार से हमारे इन दोनों के मान प्राप्त हो गए, लेमडा ए रूट तीन अपॉन में एप्सिलॉन not और गोले का कितना हो जाएगा हमारा lambda two A epsilon naught. यदि दोस्तों इन दोनों का अनुपात हम निकालेंगे तो हमारा रूट तीन अनुपात दो जाएगा, यानी कि यदि इन दोनों को डिवाइड करेंगे तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला। अब हाँ दोस्तों आपके लिए फोर्थ क्वेश्चन है। फोर्थ क्वेश्चन में क्या दिया हो कि आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध होता है। दोस्तों याद रखना जो आदर्श वोल्ट मीटर होता है उसका जो प्रतिरोध होता है वो हमारा अनंत होता है। और एक बात और याद रखना दोस्तों, यदि आदर्श एमीटर का प्रतिरोध आपको पूछा जाए तो दोस्तों वो हमारा होता है शून्य। और दोस्तों हमेशा याद रखना यदि हमारा कोई भी परिपथ है उसके अंदर दोस्तों यदि यानी दो बिंदुओं के मध्य हमें वोल्ट यानी निकालनी हो यानी विभव का मान निकालना हो तो वोल्ट मीटर को दोस्तों समांतर क्रम में जोड़ा जाता है और यानी एमीटर को जोड़ा जाता है श्रेणी क्रम में। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों हमारा जो पांचवा क्वेश्चन है इसके अंदर आपको क्या दिया हुआ है, एक आवेशित कण को एक समरूप चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत तल में प्रक्षेपित किया जाता है, इसके द्वारा बनाया गया क्षेत्रफल निम्न के समानुपाती होगा। दोस्तों आपको क्या दिया हो कि हमारा कोई भी एक आवेशित कण है उसको ए यानी लंबवत चुंबकीय क्षेत्र के अनुदिशा ने यानी दोस्तों हमारा चुंबकीय क्षेत्र है उसके लंबवत प्रवेशित किया जाता है। तो दोस्तों यह जित वर्तीय पथ पर गति करेगा तो इसका जो क्षेत्रफल होगा वो आपको बताना है कि किसके समानुपाती होगा। दोस्तों हम जानते हैं कि सभी जो त्रिज्या का जो फॉर्मूला होता है आर इज इक्वल टू वो एम वी अपॉन में हमारा क्यू बी होता है, एम वी अपॉन में क्यू बी, या दोस्तों अपन कह सकते हैं कि पी अपॉन में क्यू बी होता है। और हम सभी जानते हैं दोस्तों हमारा जो पी इज इक्वल टू है वो हमारा क्या होता है, रूट टू एम ई होता है। तो यहाँ से दोस्तों अपन देखते हैं कि हमारा जो आर का जो फॉर्मूला हो जाएगा वो हमारा root two M E upon में कितना हो जाएगा हमारा क्यू बी। और हम जानते हैं दोस्तों हमारा जो एरिया होता है वो आर स्क्वायर के समानुपाती यानी कि इसका जो क्षेत्र होता है वो पाई आर के स्क्वायर होता है। तो दोस्तों यह किसके समानुपाती हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा टू एम ई अपॉन में क्यू स्क्वायर बी स्क्वायर। तो यहाँ से अपन देखते हैं कि दोस्तों हमारा जो क्षेत्रफल होता है वो एनर्जी के समानुपाती होता है, गतिज ऊर्जा के समानुपाती होता है। तो इसका जो राइट हो जाएगा जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला। दोस्तों यही इस क्वेश्चन को अच्छी तरह से कर लेना। इसका जो एक्सप्लेनेशन है ये आपको यहाँ पर दिया हुआ है कि दोस्तों मैंने आपको बता दिया कि जो त्रिज्या का जो फॉर्मूला आपको आपको कितना प्राप्त हो गया टू एम के अपॉन में क्यू बी, और दोस्तों एरिया तो हमारा पाई आर स्क्वायर होता है। तो इस प्रकार से ए का जो फॉर्मूला हो जाएगा हमारा पाई टू एम के अपॉन में क्यू स्क्वायर बी स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ से अपन देखते हैं कि दोस्तों हमारा जो क्षेत्रफल होता है वो गतिज ऊर्जा के समानुपाती होता है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब आपके लिए सिक्स्थ क्वेश्चन है। तो छठवां क्वेश्चन है, इसके अंदर क्या दिया हुआ है कि यंग के द्विस्लिट प्रयोग में 4000 एंगस्ट्रॉम तरंग दैर्ध्य के एक वर्णीय प्रकाश के साथ दृश्य क्षेत्र में 60 फ्रिंजें प्राप्त होती हैं। यदि 6000 एंगस्ट्रॉम तरंग दैर्ध्य का एक वर्णीय प्रकाश उपयोग में लाया जाता है तो इसी दृश्य क्षेत्र में फ्रिंजों की संख्या होगी। दोस्तों आपको क्या दिया हुआ है कि हमारा दोस्तों ये मान लेते कोई दृश्य क्षेत्र है, यदि दोस्तों हमारे जो हमारे दो छिद्र होते हैं इसके अंदर चार हज़ार एंगस्ट्रॉम का प्रकाश यदि प्रवेश करवाया जाता है तो दोस्तों यहाँ पर जो हमारी फ्रिंजों की संख्या में प्राप्त होती है हमें साठ प्राप्त होती है। आपको बताना कि यदि 6000 एंगस्ट्रॉम की तरंग दैर्ध्य का यदि प्रकाश इन दोनों क्षेत्रों के मध्य यानी माध्यम से प्रवेश कराया जाता है तो यहाँ पर दोस्तों हमारी जो फ्रिंजें बनेंगी वो कितनी बनेंगी ये आपको बताना है। तो दोस्तों हम सभी जानते हैं दोस्तों हमारी जो फ्रिंज चौड़ाई होती है यानी दो यानी क्रमागत यानी फ्रिंजों के मध्य की दोस्तों हमारी जो दूरी होती है फ्रिंज चौड़ाई उसका फॉर्मूला होता है लेमडा डी अपॉन में डी, यानी दोस्तों यह लेमडा की समानुपाती होती है। यानी दोस्तों यदि लेमडा का मान यदि अपन अधिक कर देंगे तो दोस्तों हमारा जो फ्रिंज चौड़ाई का मान हमारा बढ़ जाएगा और इसी क्षेत्र के अंदर दोस्तों हमारी कम फ्रिंजें हमें प्राप्त होंगी। यानी दोस्तों हमारा यदि लेमडा का मान यदि अपन बढ़ाएंगे फ्रिंजों की संख्या का मान हमारा कम हो रहा है, यानी दोस्तों ये इसके व्युत्क्रमानुपाती होती है। तो इस प्रकार से अपन देखते हैं कि दोस्तों हमारा जो lambda into N into lambda का मान है दोस्तों हमारा नियत प्राप्त होता है। तो यहाँ से अपन कह सकते हैं कि दोस्तों हमारा जो N one lambda one is equal to हो जाएगा हमारा एन टू लेमडा टू के is equal to हो जाएगा। तो इसको यदि दोस्तों आगे अपन सोल्व करेंगे तो यहाँ पर आपको दिया हुआ है कि यदि N one lambda one is equal to N two lambda two है, यदि इसको इसका इस प्रकार से सोल्व करेंगे तो एन टू का मान हमारा कितना निकल कर आ जाएगा, चालीस निकल कर आ जाएगा। तो इसका जो राइट आंसर जाएगा वो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला। यानी दोस्तों यदि अपन चार हज़ार एंगस्ट्रॉम तरंग दैर्ध्य के एक वर्णीय प्रकाश की जगह यदि छः हज़ार एंगस्ट्रॉम का प्रकाश लेंगे तो इसका दोस्तों हमारा जो तरंग यानी फ्रिंजों की चौड़ाई वो कितनी हो जाएगी, साठ से होकर के हमारी कितनी हो जाएगी, चालीस हो जाएगी। तो इसका राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। दोस्तों यदि ये क्वेश्चन आपको यानी वास्तव में अच्छे लग रहे हों तो दोस्तों इस वीडियो को आप यानी लाइक ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों यदि आप जितने बच्चे इस वीडियो को लाइक करेंगे ये वीडियो उतना ही ज़्यादा ट्रेंड करेगा दोस्तों, उतने ही ज़्यादा यानी बच्चों के पास पहुंचेगा। तो दोस्तों यदि सभी आप हमारी हेल्प करेंगे दोस्तों आप तक ऐसे ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन एग्जाम तक रेगुलर प्रोवाइड हो सकेंगे। तो शुरुआत देखते हैं हमारा सातवां क्वेश्चन। सात नंबर के क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि मुक्त आकाश की विद्युतशीलता एप्सिलॉन नोट की इकाई होती है। दोस्तों आपको बताना कि हमारा जो मुक्त आकाश की विद्युतशीलता एप्सिलॉन नोट होती है उसकी यूनिट कितनी होती है ये आपको बताना है। दोस्तों हम सभी जानते हैं हमारा जो फोर्स का फॉर्मूला होता है वो F is equal to one upon में फोर पाई एप्सिलॉन नोट और यहाँ पर हमारा Q one Q two upon में आर स्क्वायर होता है। तो यहाँ से दोस्तों अपन देखते हैं कि यदि अपन एप्सिलॉन नोट को इधर लाते हैं और एफ को इधर लाते हैं तो एप्सिलॉन नोट का जो है जो फॉर्मूला हमें प्राप्त होता है दोस्तों वो वन अपॉन में four pi F Q one Q two upon में आर स्क्वायर प्राप्त होता है। तो यहाँ से दोस्तों यदि अपन इसकी यूनिट निकालते हैं तो दोस्तों हमारा ऊपर तो जाएगा कूलाम स्क्वायर यानी दो आवेश है और नीचे दोस्तों हमारा ये एफ है तो यहाँ पर हो जाएगा न्यूटन और ये आर स्क्वायर है तो यह जाएगा हमारा मीटर स्क्वायर है, यानी कूलाम स्क्वायर पर न्यूटन मीटर स्क्वायर। तो इसका राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला। यानी दोस्तों ये इसका एक्सप्लेनेशन यहाँ पर आपको दिया हुआ है। यदि दोस्तों हमारा बल का फॉर्मूला ये होता है तो एप्सिलॉन नोट जो समानुपाती हो जाएगा वो क्यू स्क्वायर अपॉन में एफ इंटू आर स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ से इसकी जो यूनिट हो जाएगी हमारी कूलाम स्क्वायर पर न्यूटन मीटर स्क्वायर हो जाएगी। तो इसका जो राइट हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों आठ नंबर के क्वेश्चन में आपको क्या दिया हुआ है कि एक कार्नो इंजन स्रोत का ताप 127 एवं सिंक का ताप सत्तासी डिग्री सेल्सियस के बीच कार्य करता है तो इसकी दक्षता होगी। दोस्तों याद रखना कोई भी आपको कार्नो इंजन दिया हुआ हो यदि वह टी वन टेम्परेचर एवं टी टू टेम्परेचर इन दोनों के मध्य कार्य करता है तो दोस्तों इसकी दक्षता का जो फॉर्मूला होता है वो नोट कर लेना, टी वन माइनस के टी टू अपॉन में टी वन होता है, जो मल्टीप्लाई में होता है सौ। दोस्तों यहाँ पर आपको टी वन का मान कितना दिया हुआ है एक सौ सत्ताईस डिग्री सेल्सियस। यदि दोस्तों इसको केल्विन में चेंज करेंगे तो हमारा दो सौ तिहत्तर यहाँ पर इसको ऐड कर देंगे तो ये तो हो जाएगा हमारा चार सौ। यदि दो सौ सत्तासी में यदि अपन ऐड करेंगे दो सौ तिहत्तर तो ये हमारा जाएगा तीन सौ साठ है। तो यहाँ पर दोस्तों टी वन का मान यदि अपन रखते हैं चार सौ माइनस के टी टू का मान तीन सौ साठ है और अपॉन में टी वन का मान चार सौ, इसको मल्टीप्लाई करेंगे अपन सौ से तो दोस्तों ये आपको प्राप्त हो जाएगा चालीस यानी चालीस परसेंट दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो इसका राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला। यानी दोस्तों एक कार्नो इंजन है यदि वह इन दोनों टेम्परेचरों के बीच कार्य कर रहा है तो इसकी दक्षता हो जाएगी हो जाएगी हमारी चालीस परसेंट। तो इसका राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। दोस्तों ये दिया हुआ आपको एक्सप्लेनेशन है, यानी दक्षता का जो फॉर्मूला होता है हमारा ये होता है। यदि इन दोनों के अंदर दो सौ तिहत्तर जोड़कर यदि इसका मान रखेंगे तो दोस्तों हमारा जीरो पॉइंट एक यानी दस परसेंट प्राप्त हो जाएगा। तो इसका राइट हो जाएगा option number option number C वाला। अब दोस्तों आपका नाइन्थ क्वेश्चन है। नाइन्थ क्वेश्चन में हमें क्या दिया हुआ है कि तीन पात्रों में तीन भिन्न भिन्न द्रव्यमान ए यानी भिन्न भिन्न द्रव्य ए बी सी हैं। दोस्तों इनके घनत्व आपको इस प्रकार दिए हुए हैं। तो यदि समान द्रव्य भरे हुए हैं तो इसके आधार पर दाब होगा। दोस्तों आपको क्या दिया हुआ कि इस प्रकार से दोस्तों हमारा कोई यानी तीन समान पात्र हैं, इन तीन समान पात्रों के समान द्रव्यमान यानी एम का दोस्तों यानी तीन अलग अलग यानी द्रव्य भरे हुए हैं तो इनकी सतह पर हमें प्रेशर बताना है कितना होगा। दोस्तों हम सभी जानते हैं कि तो हमारा प्रेशर का जो फॉर्मूला होता है वो एफ अपॉन में ए होता है। दोस्तों यदि यानी तीनों के पात्र समान है तो इसका मतलब क्या है कि दोस्तों यानी कि इन दोनों यानी पात्र का क्षेत्रफल हमारा समान हो जाएगा, यानी कि ए का मान तीनों के लिए इक्वल हो जाएगा।
यदि दोस्तों इन तीनों का यानी यदि मास समान है यानी द्रव्यमान समान है तो मास हमारा होता है एम ए, तो यानी दोस्तों इसका जो बल हो जाएगा वो भी हमारा समान हो जाएगा। तो यदि बल का मान और क्षेत्रफल का मान दोनों के लिए इक्वल है तो दोस्तों हमारी इनकी सतह पर जो प्रेशर हो जाएगा वो तीनों के लिए वही इक्वल हो जाएगा। तो इसका राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला। ये दोस्तों यहाँ पर आपको दिया हुआ है कि प्रेशर का जो फॉर्मूला हमारा एफ अपॉन में ए होता है यानी एम जी अपॉन में ए हो जाएगा। दोनों का मास भी समान है और क्षेत्रफल भी समान है, तो इनके कारण इस सतह पर जो प्रेशर हो जाएगा वो तीनों पर समान हो जाएगा। तो इसका राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब आपके लिए टेंथ क्वेश्चन है। दसवें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है आपको कि पनडुब्बी का निर्माण किस सिद्धांत पर कार्य आधारित होता है। दोस्तों हमारी जो पनडुब्बी होती है उसका जो निर्माण किया जाता है ये आपको बताना कि किस किस आधारित पर किया जाता है। तो इसका राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला। दोस्तों याद रखना पनडुब्बी का निर्माण किया जाता है वो आर्किमिडीज के सिद्धांत पर किया जाता है। तो इसका राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब आपके लिए ग्यारह नंबर का क्वेश्चन है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि एक भार को एक स्प्रिंग तुला द्वारा लिफ्ट की छत से बांध दिया जाता है। जब लिफ्ट स्थिर है तो स्प्रिंग तुला का पार्ट यानी डब्लू है। यदि लिफ्ट अचानक गुरुत्व के अधीन नीचे गिरती है तो स्प्रिंग तुला का पार्ट होगा। दोस्तों हमें क्या दिया हो कि हमारे पास इस प्रकार से कोई एक यानी लिफ्ट है, उसके अंदर दोस्तों स्प्रिंग यानी तुला से यदि हमारी कोई यानी कोई यानी तुल यानी भार लटका हुआ है, यदि उसका दोस्तों भार यदि डब्लू है, यदि दोस्तों यह ए यानी यानी किसी यानी अचानक यानी दोस्तों यानी हमारी जो लिफ्ट है वो गुरुत्व के अधीन नीचे गिरती है, यानी दोस्तों यानी स्वतंत्र रूप से नीचे गिर रही है, तो उस समय यानी दोस्तों इसका पार्ट हमें बताना कितना होगा। दोस्तों याद रखना कोई भी वस्तु यदि स्वतंत्रता पूर्वक नीचे गिर रही हो तो उसका दोस्तों जो भार होता है हमेशा शून्य होता है, क्योंकि दोस्तों अपन जानते हैं कि यदि दोस्तों हमारी कोई भी चीज़ है यदि वह ए त्वरण से ऊपर जा रही है या ए त्वरण यानी ऊपर जा रही है तो उस समय दोस्तों इसका जो भार होता है वो डब्ल्यू ए प्लस के जी होता है। यदि दोस्तों यह ए त्वरण से नीचे आ रही तो उस कंडीशन में इसका जो भार होता है वो हमारा डब्ल्यू इंटू में जी माइनस के होता है। दोस्तों यहाँ पर यह स्वतंत्र रूप से नीचे गिर रही है यानी कि जी त्वरण से नीचे आ रही है, तो यहाँ पर ए का मान दोस्तों अपन जी रखेंगे तो इसका जो भार हो जाएगा हमारा शून्य हो जाएगा। यानी कि दोस्तों एक्सप्लेनेशन यहाँ पर आपको दिया हुआ है कि स्प्रिंग तुलना का जो पाठ्यांक होता है दोस्तों R is equal to M minus K यानी M into G minus A होता है। तो यदि दोस्तों हमारा जो इसका जो लिफ्ट है उसका दोस्तों यदि मुक्त रूप से गिर रही है तो यहाँ पर ए is equal to जी होता है, यानी आर is equal to हमारा कितना हो जाएगा जीरो, यानी ए का मान दोस्तों यदि अपन जी रखेंगे तो हमारा जो तुल्यांक का पाठ्यांक हो जाएगा हमारा कितना प्राप्त हो जाएगा शून्य प्राप्त हो जाएगा। तो इसका राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब आपके लिए बारह नंबर का क्वेश्चन है, इसमें क्या दिया हो कि किसी निकाय की स्थितिज ऊर्जा में कमी होती है यदि उस पर कार्य कर किया जाए। दोस्तों हमारी कोई भी स्थितिज ऊर्जा है उसमें यदि कमी हो रही है, आपको बताना कि कमी कब होगी। दोस्तों याद रखना यदि हमारा कोई भी पिंड यदि संरक्षित बल के अधीन कार्य करता है यानी संरक्षित बल द्वारा उस पर कार्य किया जाता है, उसी कंडीशन में दोस्तों हमारा जो कार्य यानी जो हमारी स्थितिज ऊर्जा है उसमें कमी होती है, तो इसका राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला।
अब है तेरह नंबर का क्वेश्चन है। दोस्तों तेरह नंबर के क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि साबुन के विलयन में 20 सेंटीमीटर व्यास का बुलबुला बनाने में आवश्यक ऊर्जा। दोस्तों आपको क्या दिया कि हमारे के पास यानी साबुन का बुलबुला है, यदि दोस्तों यानी कि 20 सेंटीमीटर का आपको एक बुलबुला बनाना है तो उसके अंदर जो आवश्यक एनर्जी होगी, जो यानी दोस्तों इसको बनाने में जो किया गया कार्य हो जाएगा वो कितना होगा ये आपको बताना है। दोस्तों याद रखना आठ त्रिज्या का यदि साबुन का आप बुलबुला आपको बनाना है तो उसके लिए दोस्तों जो आवश्यक एनर्जी होती है उसको बनाने में जो किया गया कार्य का जो फॉर्मूला होता है वो हमारा होता है आठ पाई आर स्क्वायर इंटू में टी होता है। दोस्तों यहाँ पर आर का मान हमें कितना दिया हुआ है, दस सेंटीमीटर हो जाएगा, यानी व्यास यदि बीस है तो, तो टी का मान हमें कितना दिया हुआ है, तीस है। तो दोस्तों यदि अपन इसके कैलकुलेशन करेंगे हमारा हो जाएगा आठ और पाई का मान दोस्तों अपन करेंगे तो पाई का मान हमारा होता है तीन पॉइंट एक चार। दोस्तों आर स्क्वायर अपन करेंगे दस का यानी का स्क्वायर तो ये हो जाएगा हमारा सौ और ये दोस्तों इसका पृष्ठ तनाव हो जाएगा तीन। दोस्तों इन तीन यानी सभी का यदि अपन मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें प्राप्त होता है चौबीस हज़ार पाई अर्घ। दोस्तों पाई का मान मत रखिएगा, पाई का मान पाई में ही हमें निकालना है। तो इन दोनों को यदि अपन मल्टीप्लाई करेंगे दोस्तों आठ तिया चौबीस हो जाएगा, हमारा हो जाएगा चौबीस, तो इस प्रकार से हो जाएगा चौबीस हज़ार पाई। तो इसका राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला। यानी दोस्तों यहाँ पर इसका यानी सॉल्यूशन आपको दिया हुआ है, यानी कि ई का जो फॉर्मूला होता है वो आठ पाई आर स्क्वायर टी होता है। यदि अपन पाई के आर की जगह अपन दस रखते हैं तो दोस्तों हमारा जो यानी एनर्जी में प्राप्त होती है वो कितनी प्राप्त हो जाती है, चौबीस हज़ार। तो इसका राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला। तो, तो इसी के साथ हमारे आज के जो क्वेश्चन है वो कंप्लीट होते हैं। हम मिलते हैं आपको ऐसे ही अच्छे अच्छे क्वेश्चनों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप सभी को जय हिंद, जय भारत।